अस्सलाम वालेकुम viewers, hope you are doing well. So आज मैं आप लोगों के साथ ट्राउज़र का एक और बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन शेयर करूंगी। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हम ट्राउज़र की लेंथ तीन इंच कम रखेंगे। सबसे पहले ये मैंने बुकरम ली है। बुकरम को हम इस तरह से डबल करेंगे। बुकरम की लेंथ मैंने ली है पाँच इंच और विड्थ हम अपने पाँच के हिसाब से रखेंगे। यहाँ पर हम मार्क करेंगे चार इंच पर। मार्क करने के बाद अब ये देखें, यहाँ से मार्क को ऐसे लेते हुए आएंगे, इस मार्क के साथ मिला लेंगे। इस तरह से मार्क करने के बाद अब बुकरम को हम कट कर लेंगे। ऐसे हमने बुकरम को कट करना है। यहाँ पर देखें, मैंने बुकरम को कट कर लिया है। अब बुकरम को हम फैब्रिक पर पेस्ट कर लेंगे। इस तरह से मैंने बुकरम को फैब्रिक पर पेस्ट करके यहाँ पर हम नोचिस लगा लेंगे और अब इस एक्स्ट्रा फैब्रिक को बुकरम की तरफ फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे। इसको इस तरह से स्टिच करने के बाद अब ये मैंने अपना poncha लिया है। पांचे के ऊपर हम इसको ऐसे रखेंगे। पहले हम सेंटर से स्टिच करेंगे। यहाँ से सेंटर से स्टिच करने के बाद बुकरम के साथ साथ से स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब स्टिच करने के बाद ये जो नीचे फैब्रिक है इसको हम कट कर देंगे। और यहाँ पर हम नोचिस लगाएंगे। अब बुकरम को हम इस तरह से रॉन्ग साइड पर फोल्ड करके प्रेस कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने पांचों को प्रेस कर लिया है। अब ये मैंने बुकरम ली है। बुकरम की लेंथ इस तरह से साढ़े सात इंच है और विड्थ है इसकी तकरीबन साढ़े उन्नीस इंच। अब इस पर हम पिनटेक्स डालेंगे। ऐसे ये देखें, बारीक बारीक हमने इस फैब्रिक के ऊपर पिनटेक्स डालने हैं। एक पिनटेक्स डालने के बाद इसके बराबर हम दूसरा पिनटेक्स डालेंगे और सेंटर में गैप छोड़ेंगे हाफ इंच टू पॉइंट का। सेम इसी तरह से पूरे फैब्रिक पर हमने पिनटेक्स डाल लेने हैं। ऐसे मैंने ये देखें सारे फैब्रिक पर पिनटेक्स डाल लिए हैं। इसके बाद ये मैंने कपड़े की डोरी रेडी की है। इस कपड़े की डोरी में से हम दो दो इंच की डोरियाँ कट कर लेंगे काफ़ी सारी। इस डोरी के हम लूप्स बनाएंगे। डोरियों को कट करने के बाद अब ये पिनटेक्स वाला फैब्रिक लेंगे। इसके सेंटर में हम कट लगा लेंगे, यहाँ पर मार्क करेंगे और अब हम अपना poncha लेंगे।
poncha को ये देखिए इस तरह से इसके ऊपर रखेंगे, सेंटर से बराबर रखेंगे और दोनों साइड से यहाँ पर हम तीन तीन इंच के गैप पर मार्क कर लेंगे। इस साइड भी हम तीन इंच पर मार्क करेंगे। मार्क करने के बाद यहाँ से हम फिक्स कर लेंगे इसको ऐसे पिन के साथ, ताकि ये हिले ना। अब एक हम डोरी लेंगे, इसका लूप बनाकर पहले हम सेंटर से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। ऐसे सेंटर में लूप को रखेंगे और यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। अब ये देखें ऐसे डोरी की हम लूप बनाते जाएंगे और यहाँ पर रखकर स्टिच करते जाएंगे ऐसे। एक साइड पर मैंने लूप्स को स्टिच कर लिया है। सेम इसी तरह से हम इस दूसरी साइड पर लूप्स को स्टिच करेंगे इस तरह से। इस तरह से दोनों साइड पर मैंने लूप्स को स्टिच कर लिया है। अब हम लूप्स को poncha पर स्टिच करेंगे। यहाँ पर ये देखें ऐसे एक डोरी लेंगे, उसका लूप बनाकर यहाँ पर स्टिच कर लेंगे। पूरे poncha पर हमने इनको स्टिच कर लेना है। लूप्स को स्टिच करने के बाद नीचे से हम इसको बराबर कट कर लेंगे। अब इसके बाद ये मैंने बुकरम ली है। बुकरम की लेंथ इस तरह से ढाई इंच है। इस बुकरम को हम poncha के नीचे रखकर स्टिच करेंगे। इसके नीचे मैंने फैब्रिक को पेस्ट कर लिया है। ये देखें ऐसे इसको नीचे रखकर स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद अब इस बुकरम को हम ऐसे राइट साइड पर फोल्ड करके, ये देखें इस तरह से हम इसको ऊपर वाली साइड पर फोल्ड करके यहाँ पर रखेंगे और यहाँ से स्टिच कर लेंगे। और ये लास्ट में देखें मैंने अपने poncha को ऐसे रेडी कर लिया है। अब हम यहाँ पर पर्स लगा देंगे। तो कैसा लगा आपको ये मेरा डिज़ाइन? कितना खूबसूरत देखें बनकर रेडी हुआ है। अगर आपको ये मेरा डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.